बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप बड़े-बड़े data sets को डाउनलोड करके उसके ऊपर अपनी Machine Learning, EDA, artificial intelligence, deep learning की प्रैक्टिस कर सकते हैं और ऑब्वियसली अपना portfolio डेवलप कर सकते हैं। ये वो वाला टॉपिक है जिसमें काफ़ी लोग अभी पीछे हैं। रीज़न क्या है, जब से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया लोग मुझसे पूछते हैं बाबा जी टाइटैनिक से भी आगे चलें, तो मैंने कहा टाइटैनिक आगे चलेगी तो आगे चलेंगे ना, वो तो डूब गई। रीज़न क्या है कि जब आप मेन डेटा सेट पे काम नहीं करते तो आपको बड़े डेटा सेट की समझ नहीं आती। जितने भी हमने एल्गोरिथम पढ़े हैं, अगर मैं वहीं पे कम्प्लेक्सिटी ले आता ना बड़े data की, तो आपको समझ ना आती क्या चल रहा है, क्योंकि अब आपकी ग्रिप बन गई है उन data sets के ऊपर और आपको पता है कि डेटा फ्रेम क्या होता है, डेटा सेट क्या होता है, कॉलम क्या होता है। जैसे मैं आपको फीचर्स का नाम बताता हूँ, आपको फौरन पता चल जाता है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ फीचर्स हैं। लेबल्स का बताता हूँ, आपको पता चल जाता है, बाइनरी का पता चल गया, मल्टी क्लास का पता चल गया। इसी तरीके से आज का जो हमारा काम है वो है Machine Learning के लिए या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए मेन डेटाबेसेस का चुनाव कि कौन-कौन से हैं। सबसे पहली चीज, मैं एक वेबसाइट आपको देने वाला हूं आज, जो एक ब्लॉग लिखा हुआ है बड़े आला बंदे ने, उसका नाम मैं पहले लूंगा फिर काम स्टार्ट करूंगा। ये है जी नाम सतीश चंद्रा गुप्ता, इनका रिटर्न ब्लॉग है और क्या कमाल ब्लॉग है। मुझे नहीं पता मुझे कैसे मिल गया और मिला भी आज ही है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहली चीज, ये इसका लिंक मैं आपको बाद में दूंगा, वरना तुसी हुणी स्टार्ट हो जाना, मैनू सुनना नहीं है तो वो गलत काम हो जाएगा। Machine Learning data sets from academic institutes, यार इस बंदे ने हर चीज को समा के रख दिया इस ब्लॉग में। कैसे, चेक कीजिएगा। UCI Machine Learning Repository, मैं इस पे क्लिक करता हूं और आप इसका कमाल देखिएगा इस Machine Learning Repository का। Boom, these are all data sets, 622 data sets जो ब्राउज थ्रू हैं। क्लासिफिकेशन के 466, रिग्रेशन के 151, क्लस्टरिंग के 121, अदर इतने। एट्रीब्यूट टाइप अगर आपने लेनी है तो यहाँ पे, डेटा टाइप करनी है तो यहाँ पे, एरिया वाइज यहाँ पे, फिर आप इंस्टेंसेस वाइज, डायमेंशन वाइज कि किसके लेस देन 10 है, किसके 100 है, किसके ग्रेटर देन 100 डायमेंशन है। सो हर चीज का data यहाँ पे पड़ा हुआ है। मैट्रिक्स कौन सा है, नॉन मैट्रिक्स कौन से हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं तो ये लेफ्ट साइड पे देखिएगा, क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है, क्लिक करें, लो जनाब क्लासिफिकेशन का सारा डेटा सेट आपके पास आ गया। फिर नंबर ऑफ इंस्टेंसेस दिए हैं, मैं इस पे क्लिक करता हूं तो जहां से स्टार्ट हुआ सबसे नीचे हाईएस्ट नंबर ऑफ इंस्टेंसेस वाला आ गया। कितने मिलियन है जी? 63 मिलियन इंस्टेंसेस का data, 63 मिलियन। जो मेरे से ये कह रहे थे ना कि 1 मिलियन 2 मिलियन को कैसे डील करेंगे, now you should understand कि डीप लर्निंग और Machine Learning बड़ी चीजें हैं, ठीक है। और ये मल्टी वेरिएट, वेरिएट टाइम सीरीज का data है, ठीक है। और आपको अगर मल्टी वेरिएट का करना है यानी कि मल्टी वेरिएबल, तो ये पड़ा है जनाब तकरीबन 10 मिलियन का data.
ठीक हो गया। चलो आप कहते हैं कि नहीं ये तो मेरा फील्ड ही नहीं था, मैं क्या करूं, तो भाई फील्ड ले लो। बिजनेस वाले यहाँ पे आ जाएं, बिजनेस पे क्लिक करें, ये पड़ा है जी बिजनेस का data. एट्रीब्यूट की टाइप भी बताइए कि इंटीजर और रियल नंबर के अंदर है। एट्रीब्यूट पता ना क्या होता है यार, कॉलम अपने, ठीक है। डिफॉल्ट टास्क क्या वो भी बताया हुआ है। फिर इंस्टेंसेस भी बताए हैं, एट्रीब्यूट कितने हैं, यानी कि डायमेंशन कितनी है data की। चलो डायमेंशन को छोड़ो, एट्रीब्यूट पे क्लिक करते हैं। ये मैंने एट्रीब्यूट पे किया, चौवन हजार आठ सौ सतहत्तर एट्रीब्यूट। क्या हाल है, क्योंकि ये टैक्स का data है तो उसमें एट्रीब्यूट ज्यादा होते हैं, सही है। तो आप इस तरीके से डायमेंशन के देख सकते हैं। फिर आप social sciences, life sciences, life sciences में जाता हूँ, ये पड़ा है जी लाइफ साइंसेज का data, यहाँ पे नाम है and so on and so forth, आप जा सकते हैं। फिर गेम्स का data, ठीक है, ये पड़ा हुआ है। portfolio जिसने बनाना है ना अपना, ये पड़े हैं डेटा सेट और साथ में लाइसेंसेस दिए हैं उन्होंने, चेक कीजिएगा एरिया कौन सा है और data डोनेटेड कब हुआ। ये डोनेशन है data की, जो लोग कलेक्ट करते हैं ना वो डोनेट करते हैं data, समझ आई। अब चेक करें नॉइज, क्लासेस, मीनिंग कौन कौन से हैं, सो एंड सो फोर्थ, आप पूरे data को पढ़ सकते हैं। एट द एंड उन्होंने ये एक रिक्वेस्ट की है कि यार ठीक है आप जो भी करें हमारे ये पेपर को साइट कर दीजिएगा, जब भी कभी पब्लिश करें कि ये वाली चीज बता दें कि ये यहाँ से data लिया, सिर्फ इतना उन्होंने मांगा और कुछ नहीं, बाकी data आपका हुआ, ठीक है। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। This is the first website जो बहुत जरूरी है। Second, group lens data set. Third, Harvard Dataverse. अगर किसी को इसका नहीं पता तो आज मैं आपको बता देता हूं। हार्वर्ड डेटा वर्स के अंदर तकरीबन अकायदा ही सैकड़ा हजार दस हजार लाख पंद्रह लाख छियासठ सौ डेटा सेट हैं, पंद्रह लाख छह हजार छह सौ डेटा सेट्स। जो लोग कहते हैं ना data ही नहीं लब रहा टाइटैनिक के अलावा कहाँ से लें, ये पड़े हैं। मूवी लेंस का data, यहाँ पे आपको ज्यादातर data कौन सा मिलेगा आपको समझ तो आई गई होनी है, समझ रहे हैं। यहाँ पे data वो पड़ा होगा जो आपका मूवी से रिलेटेड है, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ मूवीज। जिनको नेटफ्लिक्स की तरफ जाने का शौक है ना फ्यूचर के अंदर, तो वो इस पे काम कर सकते हैं। हार्वर्ड डेटा वर्स के अंदर अगर आप जाएं, आप अपना data भी ऐड कर सकते हैं, डेटा वर्स भी बना सकते हैं, जैसे मेटावर्स है इसी तरीके से। तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ जी मुझे बिजनेस मैनेजमेंट का data चाहिए, मैं क्लिक करता हूँ, ओहो इतने डेटा सेट्स हैं ना इसके अंदर, खुल जाए सही बस।
जितनी देर ये खुलता है वेबसाइट, हम जाते हैं Internet Archive, Dataverse open source research and data repository, ये खुल गई। यहाँ पे चेक कीजिएगा, आपने कहीं से भी डेटा सेट लेना है, उसकी डेट भी है, न्यू डेटा लेना है तो 2023 पे क्लिक करें, ये बिल्कुल लेटेस्ट डेटा सेट। और यस, यहाँ पे आप किसी पे भी क्लिक कर लें, क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करें, तीन इशारिया छह जीबी का डेटा प्लस कोडिंग प्लस उनके बनाए हुए algorithm plus each and everything is there. कैसे? ये पड़ी हैं सारी चीजें, चेक करें, footnote, header, non drive, panel, फिर यहाँ पे I P Y N B भी आपको मिल जानी है, पाइथन की फाइल भी मिल जानी है, ठीक है। So this is how it works. आप यहाँ से अकेले के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं पूरे के पूरा साढ़े तीन जीबी का डेटा सेट का पूरा क्लस्टर भी। तो ये होगी वेबसाइट। चलें, एक जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूँ, बाकी सारी इंपॉर्टेंट है। यूके डेटा सर्विस, यूके वाले भाइयों, ये आपके लिए। यहाँ पे जाके आप डिफरेंट किस्म का डेटा जो है वो यहीं से ले सकते हैं, डिपॉजिट डेटा या फाइंड डेटा पे। फाइंड डेटा पे जाएं and then you can search for the data, या आप चेक कर सकते हैं एक्सेस डेटा, या आप कैटलॉग जो है पूरे का पूरा देख सकते हैं। मैं यहाँ पे कोविड लिखता हूँ जस्ट टू शो यू, तो आपको डिफरेंट किस्म का यहाँ से डेटा मिल जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये पड़ा है जी, ठीक है, क्लिक करके आप इसको खुद को अंडरस्टैंड करेंगे तो फिर ये आगे चले जाएंगे। देन हम आगे चलते हैं जी, open M L data set, academic torrents databases. Europe में है तो टोरेंट यूज ना कीजिएगा, नाम भी ना लीजिएगा, फाइन हो जाता है। अच्छा चलो, ये तो था जी वो डेटा जो एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स ने दिया है, यानी कि क्रेडिबल डेटा जो यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस या हॉस्पिटल्स या जो पढ़ाने वाले इदारे उन्होंने पब्लिश किया है। दूसरा डेटा सेट है टाइप डेटा सेट्स की, machine learning data sets by major cloud providers, Amazon, Google, Microsoft, उनके डेटा सेट चेक करें, ये सारे डेटा सेट उनके हैं। Then employment and health databases from governments, government का डेटा है, डायरेक्टली आप जा सकते हैं, इंडिया का डेटा लें, यूरोपीय यूनियन का डेटा लें, यूके गवर्नमेंट का, यूएस का, ठीक है, US Congress, centre of diseases, medical data, मतलब कितने एम्प्लॉयड हैं, आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पे फीमेल ज्यादा एम्प्लॉयड है, मेल ज्यादा एम्प्लॉयड है, आपका portfolio बहुत स्ट्रांग होगा if you are targeting the market from US. Then socio economic database world wide, आप इस पे जाएं, यहाँ पे चेक करें जनाब, यूनाइटेड नेशन का डेटा है, यूनिसेफ का डेटा है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, वर्ल्ड बैंक का, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। आजकल बड़ा इस पे दौर दौरा है भाई, खुदा का नाम लो, कोई एक आधा बंदा इस पे एनालिसिस करो, कोई एल्गोरिथम प्रेडिक्ट करके लगाओ आईएमएफ को।
कुछ पता चले कि क्या रोला चल रहा है पाकिस्तान के अंदर। It can help. Financial data set by stock exchanges and central banks. Business वाले जो लोग यहाँ पे जिनका स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट है उनके लिए ये वाले डेटा सेट बहुत अच्छे हैं। फिर आती है कंप्यूटर विजन की बात। अगर कोई कंप्यूटर विजन में जाना चाहता है तो ये डेटा सेट्स ऑलरेडी पड़े हुए हैं ऑनलाइन, ठीक है। फिर अदर डेटा सेट्स जो हैं वो यहाँ पे हैं। अब आपको एक काम जरूर करना है, जब भी कोई डेटा सेट पब्लिश करने लगे, portfolio में लिखने लगे, उनको क्रेडिट जरूर दें और उनके लाइसेंस के बारे में पढ़ें। सी सी फोर का लाइसेंस है, एम आई टी का लाइसेंस होता है, अपाशी का होता है, तो you need to learn those things कि लाइसेंसेस क्या होते हैं, ठीक है। फिर आपके पास डेटा एग्रीमेंट होते हैं कि कौन बंदा किस data को कैसे यूज कर सकता है, कैसे शेयर कर सकता है। So you need to read that one as well. मतलब ये नहीं है आप यहाँ से यूएस का data उठाएं और रेसिज्म के ऊपर आप एनालिसिस करने बैठ जाएं। You need to learn the licence information कि वो कैसी है। ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ। मैं जानबूझ के पंजाबी में आ जाता हूँ अक्सर औकात, उसकी रीजन है इन्होंने ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट की हुई है तो पंजाबी वाले नहीं इन्होंने समझ आती, बाकी चीजें आ जाती हैं। So this is how you can work. और ये डेटा सेट रेपोजिटरीज हैं, ठीक है, प्रोजेक्ट्स नहीं है। सो you can see यार ये बला चीज होने वाली है। सो मैंने आपको यहाँ पे लिंक भेज देता हूँ, बाकी आप जाने आपका काम। अगर किसी के पास ये लिंक नहीं है तो आप सिंपली ये लिखें 50 public data sets for machine learning projects by, साथ लिख दें सतीश चंद्रा गुप्ता साहब का नाम, तो यकीन माने कि आपकी जिंदगी या तो अजीरन हो जाएगी या तो अच्छी हो जाएगी इन data science लाइफ। मुझे नहीं पता आप कहाँ पे घूम रहे हैं, लेकिन I know कि अगर आप लोग, अब खास तौर पे इस कोर्स के लोग, अगर आप लोग इसमें से कोई से 3 से 5 डेटा सेट अपनी नीश के चूज कर लें, बड़े डेटा सेट हों, अच्छी डायमेंशन वाले क्रेडिबल डेटा सेट, और उस पे सिर्फ A to Z E D A, machine learning, artificial intelligence वगैरह जो भी हमने अभी तक पढ़ा है वो करते जाएं, जितना पढ़ेंगे वो भी एम्बेड करते जाएं, एट the end आप अपना portfolio बिल्ड कर लेंगे। आप 5 प्रोजेक्ट ऐसे पब्लिश कर दें तो यकीन माने लिंक्डइन पे आप छा जाएंगे। नहीं यकीन तो हम में से कुछ जो मेरे स्टूडेंट हैं उन्होंने अपलोड किया है लिंक्डइन पे, काफी डेटा सेट एक दो किए हैं अभी, अच्छा खासा रिस्पॉन्स है। इवन दो उनके इनबॉक्स के अंदर भी कॉल्स वगैरह आती रही हैं कि किस तरीके से आप इंटरव्यू के लिए अवेलेबल हैं और no. So it's up to you आपने क्या करना है। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दे देता हूँ कि मैं अपना डेटा सेट खुद क्रिएट करता रहा हूँ रिसेंटली, अपने मेटा एनालिसिस के प-, पेपर्स पब्लिश किए और मैंने data पब्लिश नहीं किया अभी। उसी एक data में से तीन तीन पेपर्स भी मैंने निकाले। सो मेरी नीश वो वाली थी और है, इस वजह से मैं उस साइड पे जा रहा हूँ। एक बंदा, एक data scientist अगर हाइपोथेसिस अच्छा बना लेना, वो एक data पे 26 काम भी कर सकता है। If he knows how to present the data, story बनाने आ जाए, करेक्टर फाइंड आउट कर ले फीचर्स में से। So please find out at least 5 to 10, मतलब 5 जरूर हो जो बहुत काम करने वाले 10 प्रोजेक्ट्स ऐसे बनाएं जो आपकी नीश या आपकी सोच या आप जिस डोमेन में जाना चाहते हैं वहां पे काम करना है। अगर ये portfolio आप बना लेते हैं, आप यकीन माने ये portfolio आपको फ्यूचर में हेल्पफुल साबित होने वाला है। ऑब्वियसली कुछ लोग अब ये कहेंगे कि हमारे पास कंप्यूटेशन रिसोर्सेज नहीं है और क्वेश्चन भी आ चुका है, तो हम क्या करेंगे? उसकी रीज़न ये है, सिंपल सी रीज़न है। पहली चीज़ ये, यूनिवर्सिटीज़ के साथ कोलेबोरेट करना स्टार्ट करें। यूनिवर्सिटीज़ जिनके अंदर कंप्यूटेशनल रिसोर्सेज फ्री में पड़े हैं लेकिन उन्होंने यूज़ करना नहीं पता सही तरीके से, या किसी ऐसी कंपनी को एज एन इंटर्न ही ज्वाइन करें जिसके पास कंप्यूटेशनल रिसोर्सेज हैं, बेशक रिमोटली कर लें, ठीक है। या जिन्होंने data कलेक्ट किया उनको अपना हाइपोथेसिस भेजें कि यार मैंने ये data आपका देखा है, इसमें से ये भी हो सकता है जो आपने नहीं किया। बिलीव मी, वो आपको बोलेंगे ठीक है करते हैं, हम, हम कैसे हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। You can ask them for computation resources. Otherwise Google Cloud आपको थ्री हंड्रेड डॉलर का क्रेडिट आवर देता है फ्री में, ठीक है, क्रेडिट देता है। अमेजॉन देता है आपको। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको और भी ज्यादा मिल जाता है, तीन सौ चार सौ डॉलर का क्रेडिट इनफ है एक प्रोजेक्ट का portfolio बनाने में। आप वहां पे वर्चुअल मशीन क्रिएट करें, जो लिंक है उसका मैं आपको भेज दूंगा, क्लाउड कंप्यूटिंग का पूरा कोर्स, वरना Codanics पे जाके क्लाउड कंप्यूटिंग लिखें सिर्फ, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। और मैंने प्रॉपर बताया कि कैसे आपने क्लाउड कंप्यूटर परचेज करना है या फ्री में लेना है। कुछ नहीं होता तो भाई अपने ऊपर इन्वेस्ट करो। कैसे इन्वेस्ट करना है? गूगल कोलैब का लाइसेंस परचेज कर लो, दस डॉलर पंद्रह डॉलर का वो होता है कंप्यूटेशन रिसोर्सेज का। आप मैक्सिमम कितना सौ डॉलर लग जाएगा, लेकिन आप खुद पे इन्वेस्ट कर रहे हो ना एट the end, तो कंप्यूटेशन रिसोर्सेज अप करो। अगर आप फिर भी कुछ नहीं कर सकते तो छोटा data उठा लो, बड़ा ना उठाओ आप। किसने कहा है तिरसठ मिलियन का उठाना है, समझ रहे हैं बात? तो छोटा data सेट उठाएं, हाइपोथेसिस स्ट्रॉन्ग करें, अपने पीसी पे काम करके हाइपोथेसिस स्ट्रॉन्ग करें। जो मेरे पेपर पब्लिश किए हैं मैंने, उनके इंस्टेंस पता कितने हैं? चार हजार, पांच हजार, दैट्स इट। डायमेंशन उसकी छब्बीस सताइस, दैट्स इट। तो एक अच्छा कोर आई सेवन पीसी उसको हैंडल कर लेता है। बहुत हद दो दिन लग जाते हैं मॉडल ट्रेन हो मेरे, मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन यही वजह है कि मैं इंडस्ट्री छोड़ के यूनिवर्सिटी में वापस आया हूँ, because we have a lot of resources to compute different hypothesis, ठीक है। सो अगर आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं और आपका data science के साथ खेलने को दिल करता है तो ये तरीक़ेकार हैं। सेकंड ये है किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लें, रिसोर्सेज फ्री में आपको मिल जाते हैं उसी यूनिवर्सिटी के, and you can do research on that. ये सारी चीज़ें आपके साथ मैंने आपके सामने रखी हैं, वरना इसका एक हल है, जो आपने क्लाउड कंप्यूटर परचेज करना है ना, एक सर्वर कंप्यूटर अपना बना लें। कैसे बनाना है मैं आपको डिटेल बता देता हूँ अभी। कंप्यूटर विजन पे अगर काम करना है तो गेमिंग पीसी बना लें अच्छे वाला, गेमिंग भी खेलते रहें, कंप्यूटर विजन पे भी काम होगा। एनवीडिया का थर्टी नाइन्टी का ग्राफिक कार्ड तकरीबन कोई आपका टोटल पाँच से सात लाख का वो खर्चा है, अच्छा खासा खर्चा है। वही अगर सर्वर कंप्यूटर आपने बनाना है तो पांच छह दोस्त मिलके कंप्यूटर ले लें, किसी ऐसी जगह पे रख लें जहां पे लाइट ना जाती हो, उसको रिमोटली यूज करते रहें आप Machine Learning के लिए। So that's another option.
पाकिस्तान में लाइट जाती इस वजह से सर्वर मैं रिकमेंड नहीं करता, लैपटॉप पे नहीं होता ये काम, बिलीव मी, सही है। अगली चीज, सर्वर कंप्यूटर में इन्वेस्ट करेंगे ना, वो आपका अपना ही है, गेमें भी खेल लें उस पर, वीडियो भी एडिट करें अगर किसी ने करनी है, किसी ने उसके ऊपर लोगों को सिखाना है आप वो भी कर सकते हैं, इंटरनेट अच्छा लगवाएं। तो आप ये सारा काम अपने portfolio को बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट करें, जैसे ही वो खत्म हो भेज दें उसे, आपके पैसे आपको वापस आ जाएंगे। So these are the things जो आप कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ।